नमस्कार दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी ने सोशल मीडिया पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर अपनी बहन प्रियंका गांधी के साथ अन्याय करने का आरोप लगाया है। जी हां, BJP ने अपने Twitter हैंडल पर लिखा है कि एक आम भाई-बहन जैसा नहीं है राहुल गांधी और प्रियंका गांधी का रिश्ता। प्रियंका राहुल से तेज है, पर राहुल के इशारे पर ही पार्टी नाच रही है। सोनिया गांधी भी पूरी तरह राहुल के साथ है। घमंडिया गठबंधन की मीटिंग से प्रियंका का गायब होना यूं ही नहीं है। वीडियो में देखिए कि कैसे बहन का इस्तेमाल सिर्फ चुनाव प्रचार के लिए किया जा रहा है। BJP ने इसके साथ ही 5 मिनट 36 सेकंड का वीडियो भी साझा किया है, जिसे टीवी पर आने वाली खबरों के अंदाज में बनाया गया है। इसमें उन सभी बातों का जिक्र है जिनके आधार पर BJP ने गांधी परिवार पर priyanka gandhi का तिरस्कार करने का आरोप लगाया है। इस वीडियो में मुख्य रूप से 3 दावे किए गए हैं। गांधी परिवार ने अब तक प्रियंका को चुनाव नहीं लड़ने दिया। priyanka gandhi इंडिया गठबंधन के कार्यक्रमों से गायब। priyanka gandhi ने rahul gandhi को नहीं बांधी राखी। इस वीडियो में rahul gandhi और priyanka gandhi की कुछ तस्वीरों और वीडियो का इस्तेमाल किया गया है। इसमें से 2 क्लिप्स भारत जोड़ो यात्रा के दिनों की है, जिसमें से एक क्लिप में rahul gandhi priyanka gandhi को गले लगाते हुए दिख रहे हैं। वहीं दूसरी क्लिप कर्नाटक चुनाव के बाद की है, जिसमें rahul gandhi priyanka gandhi का हाथ पकड़ने की कोशिश करते दिख रहे हैं। इन वीडियो क्लिप्स और वॉइस ओवर के जरिए ये दिखाने और जताने की कोशिश की गई है कि राहुल और प्रियंका के बीच सब कुछ ठीक नहीं है। आपको बता दें, इस वीडियो को BJP से जुड़े और समर्थित लोगों ने Twitter पर शेयर भी किया है। बहरहाल, आप BJP के इस वीडियो से कितना सहमत हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए cliq india।